हेलो गाइस, पोकर कैसे खेलते हैं वो तो मैं इसमें आपको सिखाऊंगा ही, साथ में आपको ये भी सिखाऊंगा कि कैसे पैसे कमाते हैं। एम पी एल ऐप है, यहाँ पे आपको कोई भी टैक्स नहीं देना जब तक आप दस हज़ार से ऊपर की रकम विनिंग नहीं करते हो, ठीक है। तो मान के चलो नो टैक्स है, ठीक है। सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है। और आप मेरी हिस्ट्री देख सकते हो, जितने रुपये मैंने इन्वेस्ट किए हैं जस्ट उसका डबल अमाउंट मैंने विनिंग में क्रेडिट किया है।
क्या बात है।
तो शुरू से बिल्कुल हम शुरू करेंगे। अगर आपने अभी तक पोकर बिल्कुल खेला ही नहीं है, आप जानते ही नहीं हो पोकर के बारे में, पी भी नहीं पता है ना, फिर भी ये वीडियो आप देखोगे तो सबको समझ में आ जाएगा कि कैसे खेलते हैं। और बहुत ही ईजी है, आप इसको मन में यही सोचो कि बहुत ईजी है, ठीक है ना, सच में ईजी है मतलब, ठीक है ना। तो आप ये मत सोचना कि अरे यार तो बहुत मतलब डिफ़िकल्ट है, बहुत मतलब इधर उधर क्या हो रहा है, मैं तो समझ ही में नहीं आ रहा है। तो स्टेप बाई स्टेप समझोगे तो बहुत आपको ईजी लगने वाला है। बस एक बार रूल्स आपको पता चल गया ना, बस हो गया, बहुत ईजी है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और गेम प्ले के साथ हम आपको सिखा देंगे कि कैसे खेलते हैं। तो दो बेसिक बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए कि पोकर कितने टाइप का होता है, और नंबर दो पोकर की हैंड रैंकिंग, ठीक है। दोनों ही मैं इस वीडियो में बता दूंगा, वैसे मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है दोनों, लेकिन चिंता मत करो, इसी वीडियो में मैं आपको छोटा सा एक्सप्लेन उसका भी कर दूंगा। तो सबसे पहले वेरिएंट ऑफ पोकर या फिर टाइप्स ऑफ पोकर जो मैंने बताया था, तो तीन टाइप का होता है, N L H, P L O and P L O five. तो मेनली आपको पी एल ओ और पी एल ओ फाइव पे ध्यान देना ही नहीं है, आपको एन एल एच पे ही ध्यान देना, यही मेन है, यही फेमस है, यही जो भी है सब कुछ यही है पोकर में।
ओके।
तो आप एम पी एल पे खेलो या कहीं भी खेलो तो आपको ये N L H, P L O ये लिखा रहेगा। जैसे कि अब मैं अगर फर्स्ट वाला देखो पॉइंट वन, पॉइंट टू और देखो पाँच बीस लिखा हुआ है, और देखो एन एल एच लिखा हुआ है ना, रैपिड लिखा हुआ है, ठीक, N L H, N L H और नीचे देखो पी एल ओ लिखा हुआ है। तो आपको जहाँ एन एल एच वाला हो सिर्फ आपको वहीं खेलना है, ठीक है, क्योंकि वही मेन है, उसी को मैं सिखाने वाला हूँ मेनली। और इसके बाद आपके मन में सवाल ये उठना चाहिए कि जो पॉइंट वन लिखा हुआ है, पॉइंट टू लिखा हुआ है, ये क्या है? यहाँ पर पॉइंट फाइव लिखा है, स्लैश वन लिखा हुआ है, ये क्या है? ये होता है small blind and big blind, जिसे शॉर्टकट में बोलते हैं S B and B B, ठीक है। अब ये एस बी और बी बी क्या है, इसको हम गेम खेलते खेलते बता देंगे, वो आपके आसानी से समझ में आएगा, कुछ बड़ी बात नहीं है उसमें। तो अब गेम शुरू हो चुका है, बीस रुपये मैं लेकर आया हूँ। अब आप ये सोचिए, समझिए कि मैं नहीं खेल रहा हूँ, ये आप खेल रहे हैं, ठीक है, ठीक। तो विवेक सिंह ये आप हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या चल रहा है, आपको समझ में आ रहा है? कुछ नहीं समझ में आ रहा होगा, क्या हो क्या रहा है, है ना। जैसे कि पॉइंट वन मेरे लगे और पॉइंट टू मेरे आगे वाले के लगे। ये मैं हूँ एस बी और मेरे आगे वाला है बी बी और मेरे पीछे वाला है वो है डी, यानी डीलर। तो जितना मैंने अभी आपको बताया उतने से आपको क्या समझ में आता है? यही समझ में आता है कि जो डीलर होगा उसके बाद वाले जो दो बंदे होंगे, पहला एस बी होगा, दूसरा बी बी होगा। एस बी का मतलब पहले स्मॉल होगा फिर बिग होगा। तो डीलर जो होगा वो तो कोई भी बन सकता है रैंडमली, कभी आप बनोगे कभी कोई और बनेगा, ठीक है। और उसके बाद वाले जो बंदे होंगे, एक एस बी होगा और एक बी बी होगा। और जो एस बी का पैसा है वो लगेगा ही लगेगा, वो भाग नहीं सकता है, समझ रहे हो।
वो उसके पॉइंट वन तो जाएंगे ही जाएंगे और बी बी जो होगा उसके पॉइंट टू जाएंगे ही जाएंगे, ठीक है। इसके बाद जो बचे बाकी बचे कितने बंदे, चार बंदे बचे, उनका कुछ नहीं जाएगा। वो वो मतलब बिना पैसे लगाए वो गेम को छोड़ सकते हैं। छोड़ने के लिए उनको फोल्ड पे टच करना होगा। अब इसके फ़ायदे और नुकसान क्या है, देखिए फ़ायदा क्या है, अगर बी बी या एस बी बनते हो तो कुछ नहीं है फ़ायदा, रुपये तो आपके चले गए, ठीक है ना, आप भाग नहीं सकते उस टाइम, ठीक। लेकिन अगर आप एस बी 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 नहीं बनते हो तो आपके पास प्रॉफिट ये है कि जो है पत्ते दो पत्ते अपने दो पत्ते देखने के बाद भी आप भाग सकते हो, मतलब डिसाइड ले सकते हो, चॉइस आपके पास रहेगी, या तो आप खेलो या तो फिर आप फोल्ड करके वहाँ से निकल लो। अब अगर इतना समझ गए हो तो चेक एंड बेट की बात कर लेते हैं। अगर आप बेट पे टच करते हो तो इसका मतलब ये है कि आप पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हो, ऑप्शन आएगा कि आप एक दो तीन रुपये कितने रुपये इन्वेस्ट करना चाहते हो उतने रुपये वहाँ टाइप करो और इन्वेस्ट कर दो। और अगर आप पैसे इन्वेस्ट नहीं करना चाहते तो आपको लग रहा है कि मेरे पत्ते अच्छे नहीं हैं तो मुझे वैसे एक रुपये अभी इन्वेस्ट नहीं करनी चाहिए, तो आप चेक करो और चाल जो है वो अगले बंदे के पास चली जाएगी। और कभी-कभी आपको कॉल या फिर रेज शो करेगा। कॉल का मतलब ये है कि जितना रुपये लिखा हुआ है वहाँ पर उतने रुपए से आप एग्री हो, उतने रुपए मैं भी इन्वेस्ट करूँगा, ठीक है। और रेस का मतलब है कि आप उतने नहीं उससे आप ज़्यादा रुपए इन्वेस्ट करोगे तब आपको रेस पे टच करना है। तो यहाँ पर ख़त्म होता है टोटल मिलाकर बेसिक, ठीक है ना। और आप कभी भी चाल छोड़ सकते हो, छोड़ना ही हो तो देखिए फोल्ड एंड स्विच का ऑप्शन शो कर रहा है, फोल्ड करो और वहाँ से निकल लो। तो यहाँ पर देखोगे मैंने फोल्ड किया, स्विच किया एंड नेक्स्ट चाल आ गई और नेक्स्ट चाल में फिर से आपको नए पत्ते मिलेंगे, फिर से S B B B decide होगा। अब देखिए इस टाइम मैं एस बी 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 नहीं हूँ तो मैं चाहूँ तो अभी ही ये गेम छोड़ सकता हूँ, फास्ट फोल्ड करके यहाँ से निकल सकता हूँ, ठीक है ना। और चाहूँ तो खेल सकता हूँ, अगर लगे अच्छा अच्छे पत्ते हैं तो खेलूँ और अच्छे पत्ते नहीं हैं तो यहाँ से निकलूँ और बिना एक भी पैसा इन्वेस्ट करे मैंने पत्ते देख लिए और डिसाइड भी कर लिया मैंने, है ना। तो ये फ़ायदा है। इस, इस बार मैं डीलर हूँ, इस बार भी मेरे पास चॉइस है, मैं अभी छोड़ सकता हूँ। अगर पत्ते मुझे अच्छे नहीं लगेंगे तो मैं स्विच कर लूँगा, फास्ट फोल्ड कर लूँगा, ठीक है। आ, अब बात आती ये है कि पत्ते देखें, देख के कैसे बता दें, दो पत्ते देख कर आप कैसे बता दोगे पत्ते अच्छे हैं या फिर ख़राब हैं। इसके लिए आपको समझना होगा hand ranking, main hand ranking है। आपको हैंड रैंकिंग याद करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एम पी एल पे हो तो याद करने की ज़रूरत आप बिल्कुल भी नहीं है। आप ऊपर देखोगे उसका कुछ आइकन बना हुआ है, देखिए ना, वहाँ पर टच करोगे तो वो हैंड रैंकिंग शो कर जाएगी। तो अभी जो हैंड रैंकिंग है, जैसे नाम है वैसा ही काम है, ठीक है। कुछ नाम तो ऐसे हैं कि आप देख के ही समझ जाओगे हाँ इसका मतलब यही होता है, जैसे कि पेयर, टू पेयर, है ना, थ्री ऑफ अ काइंड, ये आप देख के समझ गए कि हाँ सिंगल पेयर मतलब पेयर का मतलब सिंगल पेयर होगा, टू पेयर का मतलब दो बार ही कुछ टू पेयर बन रहे होंगे, दो जोड़े होंगे, है ना। अभी जो हैंड रैंकिंग है इसको आपको याद नहीं करना है, इसको आपको समझना है। जैसे मैथ्स के फार्मूले कुछ लोग रटते हैं और कुछ लोग समझते हैं। जो रटते हैं वो पूरी मैथ रटते ही रह जाते हैं, उनकी मैथ कमज़ोर होती है। जो समझते हैं वो होशियार होते हैं, ठीक, जैसे कि मैं। तो ये जो हैंड रैंकिंग है इसी के ऊपर पूरा गेम चलता है। जितनी अच्छी हैंड रैंकिंग होगी उतना ही आपके जीतने के चांसेस ज़्यादा होंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं हम लास्ट से, यानी सबसे ख़राब हैंड रैंकिंग से, जिसका नाम है हाई कार्ड, ठीक है, जिसमें कोई भी मतलब ऐसी चीज़ नहीं है जिसे देखकर आप बोलो वाह, ठीक है ना, उसे बोलते हैं हाई कार्ड। मतलब ये कि अगर आपका हाई कार्ड बनता है तो सिंपल से आपको वहाँ से फोल्ड करके निकल लेना है, खेलना बिल्कुल भी नहीं है। इसके बाद आता है पेयर। पेयर मीन्स समझते हो ना, दो पत्ते सेम टू सेम हो, उनके नंबर सेम टू सेम हो, कलर से मतलब नहीं है। इसके बाद टू पेयर, मतलब कि दो जोड़े होंगे, मतलब लाइक जैसे कि एग्जांपल में आप देख रहे हो यहाँ पर बादशाह बादशाह एंड फाइव एंड फाइव। इसके बाद बनता है थ्री ऑफ अ काइंड, जो कि काफ़ी अच्छा पत्ता माना जाता है। अगर ये बनता है तो आप इन्वेस्ट कर सकते हो ठीक ठाक रुपए, ठीक है। तो इसका मतलब है कोई तीन पत्ते सेम टू सेम हो, लाइक दहला दहला दहला, पाँच पाँच पाँच, छः छः छः, इक्का इक्का इक्का, तीन बार हो, बादशाह तीन बार हो, इस टाइप का पत्ता, ठीक है, उसे बोलते हैं थ्री ऑफ अ काइंड। उसके बाद आता है स्ट्रेट। स्ट्रेट का मतलब है सीरियल से हो, लाइन से हो, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, ग्यारह बारह तेरह नहीं होता है, भावनाओं को समझो, इक्का बादशाह बेगम, समझ रहे हो ना, इस टाइप के पत्ते, ठीक। और सीरियल से होने चाहिए और कलर से कोई लेना देना नहीं है, उसे बोलेंगे हम स्ट्रेट। इसके बाद आता है फ्लश। फ्लश जो है बहुत ही अच्छा पत्ता है, अगर ये बनता ना तो आप तो बिल्कुल से मतलब अमीर बन सकते हो, ठीक है। तो फ्लश में क्या है कि सारे पत्ते के जो कलर हैं या फिर जो सिंबल है वो सेम होने चाहिए, जैसे कि ईंट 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 ईंट, सारे ईंट हों, सारे चिड़ी हों, सारे हुकुम हों, सारे पान हों, नंबर से कोई लेना देना नहीं है। इसके बाद फुल हाउस, जो कि काफ़ी रेयर बनता है। फुल हाउस में क्या है कि तीन एक टाइप के पत्ते और फिर दो एक टाइप के पत्ते, मतलब कि three of a kind plus one pair. उसके बाद आता है फोर ऑफ अ काइंड, जो कि आज तक मेरा कभी बना नहीं है, क्योंकि ये टॉप थ्री जो है ना वो बहुत ही रेयर है, बहुत ही जल्दी बनता ही नहीं है, ठीक है। क्योंकि चारों के चारों बादशाह का होना, मतलब दो बादशाह आपके पास होने चाहिए और दो बादशाह टेबल पे होने चाहिए, तब जाके बनेगा फोर ऑफ अ काइंड, जो कि बहुत मुश्किल होता है। सेकंड नंबर पे है स्ट्रेट फ्लश, यानी स्ट्रेट भी हो और फ्लश भी हो। सिंपल सी बात है यार, सीरियल से भी होने चाहिए और उनका कलर भी मैच करना चाहिए, समझ गए। मतलब ये कि छः सात आठ नौ सीरियल से हो और सबका हुकुम हुकुम हो, सारे पान पान के हो, समझ गए। सिंपल था, वैसे वैसे ही जल्दी बनता है नहीं, तो इस पर ज़्यादा आपको दिमाग लगाना है नहीं, ठीक है ना। इसके बाद बारी आती है रॉयल फ्लश की। रॉयल फ्लश का मीनिंग है कि स्ट्रेट फ्लश जैसा ही है, बस अंतर यह है कि उसकी शुरुआत इक्के से होगी, इसकी शुरुआत जो है किससे होगी, इक्के से होगी और दहले तक जाएगी, ठीक। जो आपको सामने दिख रहा है ना, बस यही है स्ट्रेट फ्लश। और बाकी ईंट का मान लो और एक चिड़ी का मान लो और हुकुम का मान लो, हो गया ख़त्म। तो अब जो हैंड की रैंकिंग है वो आप तुरंत ऊपर से टच करके देख सकते हो, ठीक है। तो शुरुआत के जो पहले वन टू थ्री नंबर पे हैं वो तो जल्दी बनता है नहीं, ठीक है, तो उसको तो आप देखना छोड़ ही दो, ठीक है। तो मेनली क्या बनता है, पेयर बनता है, टू पेयर बनता है, थ्री ऑफ अ काइंड कभी कभी बन जाता है, स्ट्रेट भी कभी कभी बन जाता है, ठीक है। तो mainly one pair two pair यही बनते हैं मेनली, बहुत ज़्यादा, ठीक है ना। उसके ऊपर तो मतलब रेयर कभी बन जाएंगे बीस साल में एक बार, ठीक।
ओके।
और अगर आप ऑनलाइन खेलते हो तो आपको दिमाग भी नहीं लगाना है, खासकर एमपीएल में। यहाँ पर लिखा ही रहता है, या नीचे देखो लिखा हुआ है यहाँ पर कि आपका क्या बन रहा है, लिखा हुआ है पेयर ऑफ सेवन। आपको दिमाग लगाना नहीं है, पेयर जो भी आप बनेगा ना हाईएस्ट रैंक वो यहाँ शो कर जाएगी आपकी। बस आपको देखना ये है कि वो कितनी अच्छी है और कितनी ख़राब है। और जो सबसे ख़राब रैंकिंग होती है हाई कार्ड, उसमें यहाँ पर कुछ नहीं लिखा रहेगा क्या बन रहा है, ठीक है ना। हाई कार्ड मतलब हाई कार्ड कुछ भी नहीं बन रहा है, सबसे बेकार, तुरंत छोड़ के भाग जाओ गेम अगर हाई कार्ड बनता है तो। पोकर के आपको नब्बे परसेंट रूल पता चल चुके हैं, अब बस मेन बचा हुआ है कैसे खेलते हैं, मतलब मेन तो मैंने बता ही दिया, हैंड रैंकिंग वगैरह सब कुछ बता दिया। बस अब गेम प्ले देखो, गेम प्ले ले देख के लाइव आप समझ जाओगे कि हाँ ऐसे गेम चलता है, ऐसे हमको खेलना। तो अब मैंने ये एक चाल उठाई है, ठीक है, इसको मैंने थोड़ा सा स्लो कर दिया है तो आपको थोड़ा धीमा लगेगा, ठीक, ताकि आपको समझ में समझा सकूँ मैं कि क्या चल रहा है यहाँ पर, ठीक है।
क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
तो मेरे आगे वाला जो है वो है डीलर, उसके बाद वाला है बी एस बी, उसके बाद वाला है बी बी, ठीक है। तो उन दोनों के पॉइंट वन और पॉइंट टू कट चुके हैं, उसके बाद वाले पॉइंट टू कटवा लिए अपने, उसके बाद उसने भी कॉल कर दिया। अब मैं भी कॉल कर देता हूँ क्योंकि मेरे पत्ते अच्छे दिख रहे हैं मुझे। आप, आप देख रहे हो कि इक्का है और मेरे पास बेगम है, साथ में दोनों सेम कलर के हैं, इसका मतलब प्लस बनने के भी चांसेस हैं और अच्छे अच्छा पेयर बनने के भी चांसेस हैं, है ना। तो यहाँ पर प्लस बनने का जो चांस था वो तो ख़त्म, बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, क्योंकि तीन जो पत्ते आए हैं तीनों में एक भी पत्ता जो है उसका नहीं, किसका नहीं है, हुकुम का नहीं है, इसलिए प्लस तो नहीं बनने वाला यहाँ पर हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। अब इसके बाद देखो क्या होता है, वो बंदा चेक बोल रहा है, सब चेक बोल रहा है। चेक का मतलब मैंने बताया था क्या होता है, पास कर रहे हैं चाल, ठीक है। अब मैंने भी चेक बोल दिया क्योंकि पत्ते अभी तक मेरे अच्छे नहीं आए। हाँ अब पत्ते अच्छे आ चुके हैं, अब पत्ते अच्छे आ चुके हैं कि अब देख रहे हो आप सामने क्या है, बेगम आ चुकी है और बेगम मेरे पास है, यानी मेरा पेयर बन चुका है। आप यहाँ देख सकते हो कोने में पेयर ऑफ बेगम दिख रहा है आपको, ठीक है। तो पत्ते अच्छे आए तो इसका मतलब मैं इन्वेस्ट और कर सकता हूँ, यानी इस बार मैं या तो बेट करूँगा या तो रेस करूँगा, ठीक है। देख तो रेस करूँगा क्योंकि ऑलरेडी एक रुपये उन लोगों ने लगा दिए हैं, तो मैं करूँगा रेस। तो मैं कर देता हूँ रेस, जितनी पॉट में रकम थी उतनी मैंने इन्वेस्ट कर दी, यानी फोर पॉइंट एट सिक्स रुपये, ठीक। और अब देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पर जो बाकी दो बंदे थे उनके पत्ते अच्छे नहीं होंगे, इसलिए वो मेरा देख कर, मतलब मेरा फोर पॉइंट एट सिक्स रुपये देख कर डर गए और उन्होंने फोल्ड कर लिया, वहाँ से वो भाग गए। तो ये बंदा बहादुर निकला, इसने ऑल इन कर दिया। अब देखते हैं क्या होता है। अगला बंदा साथ आया है, उसके पत्ते बहुत बेकार थे, कुछ बन ही नहीं रहा था और मेरा आसानी से बन रहा था, तो मैं यहाँ पर जीत गया हूँ। तो आपने देखा कितना सिंपल होता है ये पोकर खेलना, ठीक है। अब आपके समझ में आ गया हो कितना सिंपल है। एक बार और देख लो ताकि कुछ जो रूल छूट गए हैं वो मैं, मैं रूल आपको बता दूंगा इस गेम में। तो एक नई चाल है जहाँ पर इसको मैं खेलने वाला हूँ। पॉइंट टू मैंने कॉल कर दिया है, यानी मैं इसमें इन्वेस्ट करना चाहता हूँ कि मुझे लग रहा है कि पत्ते थोड़े अच्छे हैं। एक दुक्की है और एक बेगम है। देखते हैं कि अगर बेगम आती है तो इसका मतलब कि बहुत अच्छी बात है। और सामने वाले ने ऑल इन कर दिया, यानी पॉइंट सेवन फाइव अब मुझे भी लगाने पड़ेंगे, क्योंकि जितने उसने लगाए हैं उतने ही मुझे लगाने पड़ेंगे। पॉइंट टू मैंने ऑलरेडी पहले से लगाए हुए थे, तो पॉइंट सेवन फाइव जो मैंने लगा दिए। अब यहाँ पर बेगम बेगम मैच हो गया, आप देख सकते हो पेयर ऑफ क्यू लिख कर आ रहा है, यानी वन पेयर मेरा बन चुका है। अब देखा जाए तो ये ठीक ठाक पत्ते अच्छे हैं, तो मैं कर दूँगा रेस, ठीक है। Three point four four pot में जितनी रकम थी उतनी मैंने लगा दी है। तो देखते हैं क्या होता है। बाकी तो भाग गए, ठीक है। इसने ऑल इन किया था, ये तो कुछ कर सकता नहीं है। और ये जो पत्ता है इसने भी कर दिया है कॉल। अब यहाँ पे लास्ट पत्ता आएगा और रिजल्ट घोषित हो जाएगा। लास्ट पत्ते में देखते हैं क्या आता है। चेक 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 करने जाएँ सब लोग, और यहाँ पे लास्ट पत्ता में क्या होता है। सब चेक कर रहे हैं, चेक कर रहे हैं, कोई पैसा लगाना नहीं चाहता है अभी फ़िलहाल। और मैं लेकिन समझ गया हूँ कि सामने वाले पत्ते अच्छे नहीं हैं, इसलिए मैं बेट कर देता हूँ। देखते हैं क्या होता है। रिस्क लिया है मैंने थोड़ा सा और किस्मत से मैं जीत गया। और वीडियो ख़त्म होने को आया है, मैंने एक बात सबसे मेन बात तो बताई ही नहीं है। रूल वो ये है कि सबसे पहले आपको दो पत्ते मिलेंगे, ठीक है। इसके बाद तीन पत्ते टेबल पर आएंगे जब पहली बारी सब लोग, सब लोग सहमत होंगे, यानी सब लोग चेक चेक या सब लोग कॉल जो भी है चेक से सब लोग बोल देंगे, तब जाकर जो है तीन पत्ते टेबल पर आएंगे खुलकर, ठीक है। वो सबको दिखाई देंगे, वो सब लोग तीन पत्ते देखेंगे, वो, वो तीन पत्तों का यूज जो है सब लोग कर सकते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि कुछ बंदे थोड़े से ठीक होते हैं अड़ियल, तो वो क्या करते हैं, तीन पत्ते खुलने से पहले ही अपनी जो चाल है, अपनी जो कॉल है उसको रेस कर देते हैं, यानी अपनी जो बेट है वो रेस कर देते हैं। तो ऐसे में क्या है कि हमको बीच में ही चाल छोड़कर कभी-कभी जानी पड़ती है पत्ते खुलने से पहले ही, कभी कभी ऐसा भी होता है, ठीक है। तो वो भी आप ध्यान रखना। और जैसे कि यहाँ पे तीन पत्ते खुल चुके हैं, आप सब लोग कॉल कॉल कर रहे हैं, जैसे ही सब लोग चेक चेक करेंगे, यानी सब लोग सहमत जब हो जाएंगे, तब एक पत्ता टेबल पर और आएगा। जैसे कि फिर से देखिए एक टेबल पर आ चुका है, इसके बाद तीसरा मतलब पाँचवा फिर से आएगा, यानी टोटल पाँच पत्ते टेबल पर और दो पत्ते आपके इन तीन पत्ते टेबल से उठाए जाएंगे और दो पत्ते आपके इन्हीं से कॉम्बिनेशन से बनेगा एक हैंड रैंकिंग। आपकी हैंड रैंकिंग किसी की और बनेगी, किसी की कुछ और बनेगी, ठीक है। तो उसी से डिसाइड हो जाएगा कि कौन विनर होगा। अब बात करते हैं कि जैसे मान लीजिए आपने बीस रुपये इन्वेस्ट करते हो, मतलब बीस रुपये आप लेकर आते हो, बीस रुपये की चिप बाई करते हो, ठीक है। अभी बीस रुपये को हम चालीस रुपये पचास रुपये कैसे करें, मैंने कैसे किए, पेशेंस, पेशेंट से नहीं, पेशेंस से, मतलब कि धैर्य से, मतलब आराम से। आपको क्या करना है कि अगर आप बीस चाल खेलते हो तो बीस में से आपको अठारह चाल जो है ना फोल्ड करनी है। क्या करनी है, फोल्ड करनी है। मतलब ये कि जब तक अच्छे पत्ते ना आ जाए ना, तब तक आप पत्तों को मतलब बिना पैसा इन्वेस्ट किए आप फोल्ड करके वहाँ से निकल लो, ठीक। पत्ते देखो, अगर आप एस बी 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 नहीं हो तो फोल्ड करो और निकलो, ठीक है। अगर एस बी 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 हो तो एक दो चाल तक वेट करो, क्योंकि आपके पैसे तो लग ही चुके हैं, तब तो आपको वेट करना ही है, है ना। अब यहाँ पर देखो कॉल करने को बोल रहा है दो रुपये, मैं दो रुपये कॉल कर दिया है मैंने, ठीक है। अब यहाँ पर देखो मेरा सिर्फ एक पेयर बन रहा है, वो भी चार का। जो बेगम का पेयर है ना वो उसका भी होगा और वो मेरा भी, क्योंकि वो टेबल पे पत्ता है और टेबल पे जो पत्ता होता है वो उसका भी है, वो मेरा भी है, ठीक है। तो बेगम उसका भी पेयर बन रहा होगा, बेगम मेरा पेयर बन रहा है, तो उसने कर दिया है फाइव पॉइंट फोर नाइन रुपये। अब इतनी मेरे, इतने मेरे पत्ते अच्छे नहीं हैं कि मैं पूरे के पूरे फाइव पॉइंट फोर नाइन में लगा दूँ, आप समझ रहे हो ना कितने ख़राब पत्ते थे मेरे, इसलिए मैंने फास्ट फोल्ड किया और वहाँ से निकल लिया। अब यहाँ पर देखो मैं क्या हूँ, बीबी हूँ, बी ब्लाइंड हूँ, यानी मेरे तो टू पॉइंट टू लगने ही थे। लेकिन बंदे क्या करते हैं कि पहले ही ऑल इन कर देते हैं, पहले ही चाल पत्ते टेबल पर आए नहीं, उसने ऑल इन कर दिया, मुझे क्या करना पड़ा, मुझे भागना पड़ा। क्यों, क्यों मुझे क्यों फोल्ड करना पड़ा, क्योंकि मेरे पत्ते अच्छे थे ही नहीं। तो पोकर में जीतने का सिर्फ एक ही मंत्र है कि आप वेट करो पत्ते अच्छे आने का या फिर पत्ते अच्छे बनने का, आपको अंधी नहीं खेलना है, ठीक है ना। टेबल पत्ते आ जाएँ, टेबल पत्ते देखो और अपने पत्ते से मिलाओ, क्या बन रहा है क्या नहीं बन रहा है। आपको लगे कि हाँ ये तो परफेक्ट है, ये तो जो बाकी जो लोग हैं उनसे अच्छे पत्ते हो सकते हैं मेरे, तो आप पैसे इन्वेस्ट करो पत्तों के हिसाब से।
ठीक है, पत्ते ज़्यादा अच्छे हों तो ज़्यादा रुपये इन्वेस्ट करो, ज़्यादा अच्छी रैंकिंग हो, ज़्यादा अच्छी हैंड रैंकिंग हो तो ज़्यादा रुपये इन्वेस्ट करो। अगर पेयर बन रहा है तो चलो कम रुपये इन्वेस्ट कर दो, अगर टू पेयर बन रहा है थोड़ा ज़्यादा रुपये इन्वेस्ट कर दो, अगर थ्री ऑफ अ काइंड बन रहा है तो और रुपये इन्वेस्ट कर दो, अगर स्ट्रेट बन रहा है तो, तो आप पूरे ऑल इन ही कर दो, ये स्ट्रेट प्लस ये सब जल्दी बनते नहीं है, तो ये बन रहा है तो आप ऑल इन कर सकते हो। और बाकी मेरे समझाने से ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि मैं अपनी ही बात को कभी-कभी गलती कर देता हूँ। जैसे कि अभी भी मैं हार के आ रहा हूँ बीस बीस चालीस रुपये, पता है मैंने क्या किया था, बीस के पचास मैंने कर दिए थे, ठीक है ना। उसके बाद मैंने गलती करी और फिर से पचास से फिर मैं तीस पे आ गया, ठीक है ना। और उसके बाद फिर से बीस रुपये और हार गया। आप समझ रहे हो ना, मतलब बीस के पचास मैंने कर दिए थे, मुझे वहाँ से निकल लेना चाहिए था। आपको क्या करना है, जब भी आप बीस से पचास करो, तीस करो, चालीस करो, आप तुरंत निकल लो। आप वेट मत करो कि यार नहीं मैं मतलब और खेलता हूँ और कमा लूँ, नहीं। आप बीस के पचास करो या तीस करो या चालीस करो, जितना भी आपकी हैसियत हो उतना हिसाब से अपने करो रुपए, बीस के चालीस पचास, और वहाँ से निकल लो। और फिर थोड़ी देर बाद अपने मन को शांत करो और थोड़ी देर बाद फिर से आओ। लगातार गेम को मत खेलो, क्योंकि लगातार खेलोगे तो नुकसान ही होगा। और जब भी आपको गेम छोड़कर जाना हो तो ऊपर से सीधा भाग सकते हो, नहीं तो या फिर इधर टच करके सीट आउट करके नेक्स्ट गेम में आप सीट आउट हो जाओगे। जैसे ही फोल्ड करोगे वैसे सीट आउट हो जाओगे, और वहाँ से फिर ऊपर टच करो, वहाँ से लीव एग्जिट करो, लीव टेबल करो, वहाँ से निकल लो, ठीक।
ओके।